मैं डॉक्टर सचिन शुकला और राश्टी आए एवं योगता दारी परिक्षा में ये घरी से संबंदित सवाल हमें मिलते हैं वह पूछता है कि तीन बजे घंटे की सुई और मिनट की सुई में कितने डिगरी का कोण होता है तो देखे इसके इसके बड़ी चीज का होती है अब आपको करना क्या है उससे 30 से गुणा कर देना ही यह ऋझ्ता गया नबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब बिता हो गया आठतिया दो चालिश चौबेस दो सोचालिस यानि इनके बीच में जो एंगिल होगा वो कितने डिगरी का होगा दो सोचालिश लेकिन अब वो राष्टी योगता धर्रिक परिक्षा में ये भी पूछ लेते हैं कि आठ बजकर 20 मिनट पर घंटे की सुई तथा म में कितने डिगरी का कोन होता है इस पतार के समाल में देखिए क्या करते हैं ये आठ बजकर है ना या निया आठ से थोड़ा आगे निकल जाती है आठ पर दो होगी नहीं लेकिन हिहां पर क्या करते हम आठ को तो हम तीस से करेंगा इंग गुणा अब ये मिनट के सुई भी इस नियुक्त है फ़ाओ कर दो कि यहां किया करते हैं किया करेंगे अब देखें इसे कउचा क्या होगिए कि उससो चालेश मैने अब देखेंगे एक सो दस यह निई दक द्दा दो यहींगशा रहोग नुभ देखिए इससे फेट का कंप तो अ यानि इनके बीच में कित्रे डिग्री का कोड़ होगा गंटे में तो सीधे गंटा दो गंटा तीन गंटे लेकिन मिनट के सुई जब चार पे आई तो इसका मतलग क्या वो चार घंटे दोली हुआ इसका मिनट के वह बीस मिनट तो यह तो आट की तीस से गुड़ा हुई और यहां किया गुड़ा हुई यहां आप देख सकते हैं बीस की गुड़ा किस से हुई ग्यारा गटे दो और यह सवाल आप अराम से यह किन घटाना पड़ेगा तो आपका एंगल कम हो रहा बड़ थोड़ी रहा है तो मैं डॉक्टर सचिन शुक्ला और यह घड़ी से झाल आप झाल